पिछले महीने ग्लोबल एनसीपी ने mahindra thar का Crash Test कर दिया है, जिसमें mahindra thar ने एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए 5 में से 4 स्टार और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए भी 5 में से 4 स्टार स्कोर किए हैं। वैसे तो ये बहुत ही अच्छा स्कोर माना जाता है, लेकिन कुछ लोगों को mahindra thar से और ज़्यादा अच्छे स्कोर की उम्मीद थी। दोस्तों, असल में थार स्पेशली ऑफ रोडिंग के लिए है और ऑफ रोडिंग की गाड़ियां काफ़ी रफ एंड टफ होती हैं। ऐसे में कई लोगों का मानना था कि थार सेफ्टी के मामले में सभी गाड़ियों को पीछे छोड़ देगी। ऐसा तो नहीं हुआ, क्योंकि महिंद्रा की ही दूसरी गाड़ी XUV 300 ने एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए 5 में से 5 स्टार और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए 5 में से 4 स्टार स्कोर किए हैं और टाटा अल्ट्रोज़ ने भी एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए 5 आउट ऑफ 5 स्टार स्कोर किया है। लेकिन यकीन मानिए दोस्तों, 4 आउट ऑफ 5 स्टार रेटिंग किसी भी तरह से बुरी नहीं है। यहाँ नोट करने वाली एक और अच्छी बात यह है कि अभी तक ग्लोबल एनसीपी ने India की जितनी भी गाड़ियों को टेस्ट किया है, उनमें से महिंद्रा की XUV 300 के बाद महिंद्रा की ही थार ने चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए 5 में से 4 स्टार स्कोर किया है। यानी हम यूं कह सकते हैं कि चाइल्ड सेफ्टी के मामले में महिंद्रा की कार्स हमेशा से ही बहुत अच्छा स्कोर करती आई हैं। mahindra thar के जिस वेरिएंट का ग्लोबल एनसीपी ने Crash Test किया था, उसमें dual airbags, ABS, ISOFIX anchorages and seat belt pretensioners जैसी सेफ्टी इक्विपमेंट्स दिए गए थे। तो चलिए अब ऑफ रोड कार के बाकी फीचर्स और कीमत के बारे में जान लेते हैं। उन्नीस सौ सत्तानवे सीसी और इक्कीस सौ चौरासी सीसी के इंजन के साथ mahindra thar पेट्रोल और डीजल दोनों वेरिएंट्स में बिक्री के लिए अवेलेबल है। ट्रांसमिशन के मामले में mahindra thar के साथ मैनुअल और ऑटोमेटिक टॉर्क कन्वर्टर दोनों ही ट्रांसमिशन ऑप्शंस दिए गए हैं। बात करें वेरिएंट्स की, तो अभी के समय में भारत में all new mahindra thar के कुल 13 वेरिएंट्स बिक्री के लिए उपलब्ध हैं। कलर ऑप्शंस की बात करें तो mahindra thar 6 colours Oki beige, aquamarine, mystic copper, red rage, Napoli black और गैलेक्सी ग्रे में अवेलेबल हैं। थार के इन सभी वेरिएंट्स की एक्स शोरूम कीमत नौ लाख अस्सी हजार रुपए से लेकर तेरह लाख पिचहत्तर हजार रुपए के बीच है। बता दें कि अभी के समय में देश भर में mahindra thar की डिमांड काफ़ी ज़्यादा है और उसके मुकाबले सप्लाई बहुत कम हो पा रही है, जिसकी वजह से इसके सभी 13 वेरिएंट्स खरीदने को नहीं मिल पा रहे हैं। इनमें से कुछ चुनिंदा वेरिएंट्स ही अभी बिक्री के लिए अवेलेबल हैं। तो अगर आप mahindra thar को खरीदना चाहते हैं तो आप अपने पास की महिंद्रा डीलरशिप के वहां विजिट कर सकते हैं और आपकी सिटी में थार की ऑन रोड प्राइस और कौन सा वेरिएंट बिक्री के लिए अवेलेबल है उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं।
जानकारी के लिए बता दें कि डाटा के मुताबिक 2 अक्टूबर के दिन लॉन्च हुई all new mahindra thar की नवंबर के लास्ट वीक तक करीब 20,000 यूनिट्स की बुकिंग हो चुकी है, जिसमें से महिंद्रा ने नवंबर में थार के दो हज़ार पाँच सौ उनहत्तर यूनिट्स की डिलीवरी की है। और ये कहा जा रहा है कि अगले महीने यानी जनवरी 2021 से कंपनी थार के प्रोडक्शन को और ज़्यादा बढ़ाने वाली है। mahindra thar की सेफ्टी के बारे में हमारे ओपिनियन की बात करें तो ग्लोबल एनसीपी में mahindra thar ने एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए 4 आउट ऑफ 5 स्टार और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए भी 4 out of 5 star rating score की है, जिसे बहुत अच्छा माना जाता है। तो दोस्तों, आपको महिंद्रा की ये off road SUV all new mahindra thar पसंद है कि नहीं, हमें comment करके ज़रूर बताइए। और जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ ही हमारे चैनल Hindi Auto News को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।